Hello friends, welcome back to my YouTube channel Legum Gyan. मैं हूं आपका होस्ट एडवोकेट कुशलदीप शुक्ला। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि DU LLB 2022 को लेकर मेरे चैनल पर एक क्रैश कोर्स चल रहा है। उसी जो lectures की सीरीज़ है उसका ये criminal law part का लास्ट लेक्चर है। इस लेक्चर के सा-, साथ आपका जो criminal law का पोर्शन है वो कवर हो जाएगा, फिर जो अदर पोर्शन बचेंगे वो हम करते रहेंगे कवर। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे criminal attempt और Sedition। अगर आप चैनल पे नए हो तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और ये वीडियो देखने से पहले जो इस लेक्चर सीरीज़ की जो पहले की वीडियोज़ हैं वो अगर आप देखोगे तो आपको पूरा लेक्चर अच्छे से समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स, लेट बिल्कुल नहीं करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि आज का हमारा टॉपिक होने वाला है वो है criminal attempt और Sedition। तो सबसे पहले हम criminal attempt को डिस्कस कर लेते हैं, बाद में हम Sedition की बात करेंगे। तो फ्रेंड, जब हम criminal attempt की बात करते हैं तो आपको क्या समझ में आता है? आप क्रिमिनल वर्ड को भी एक बार साइड में कर दें, अटेम्प्ट वर्ड को अगर आप समझें तो उसका क्या मीनिंग हुआ। बेसिकली अटेम्प्ट का मतलब यही हुआ कि कुछ ऐसा काम जो कंप्लीट नहीं हो पाया, यानी कि कोई किसी का कोई ऑब्जेक्ट था और वो अगर अचीव ना हो पाए, बीच में वो चीज़ रह जाए, तो वो एक अटेम्प्ट बन जाती है। यानी सिंपल सी बात अगर आप और लेमन लैंग्वेज में समझें, मान लीजिए आप किसी एग्जाम में बैठते हैं, तो अगर आप उस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाते हैं तो वो आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाता है, यानी जिस ऑब्जेक्ट के लिए उस एग्जाम में बैठे थे आपका वो अचीव हो गया। और अगर वो नहीं अचीव हो पाता है तो वो अटेम्प्ट बन जाता है, यानी कि आपने उसमें काम तो किया बट आप उसको अचीव नहीं कर सके, तो वो काम कंप्लीट नहीं हो पाया। इसी तरह से अगर आप criminal attempt को समझने की कोशिश करें तो criminal attempt क्या है? It is an intentional preparatory action which fails in its object. यानी कि एक इंटेंशन थी कोई क्राइम करने की और उसके लिए प्रिपरेशन भी हुई, मगर वो ऑब्जेक्ट अचीव नहीं हो पाया जिस, जिस चीज़ के लिए वो क्राइम करने वाले थे या करने जा रहे थे। इस तरह से अगर आप इंग्रेडिएंट्स की बात करो कि क्या criminal attempt के इंग्रेडिएंट्स हो सकते हैं जहां से ये प्रूव होगा कि ये एक अटेम्प्ट था। जैसे कि अटेम्प्ट जो है वो किसी भी ऑफेंस का हो सकता है, तो अगर वो असे-, अफ-, जो ऑफेंस है वो कंप्लीट हो गया तो वो ऑफेंस बन जाएगा, और अगर वो ऑफेंस कंप्लीट नहीं हो पाया तो वो उस ऑफेंस का अटेम्प्ट बन जाता है। जैसे कि अगर आप इंग्रेडिएंट्स की बात करो तो intention to commit an offence, सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि एक ऐसी इंटेंशन होनी चाहिए किसी ऑफेंस को कमिट करने के लिए, वो पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ है doing something towards the commission of the offence, यानी क्या मतलब हुआ फ्रेंड्स कि आपको उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए उस, उस क्षेत्र में आगे कुछ करना भी है। केवल इंटेंशन होने से ये नहीं माना जाएगा कि अटेम्प्ट हो गया है। एक तो आपकी इंटेंशन है, साथ ही साथ उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए कुछ किया भी गया, कोई एक्ट कमिट किया गया जिससे वो ऑफेंस कंप्लीट हो सके। अगर वो कंप्लीट हो जाता है तो वो ऑफेंस बन जाएगा, और अगर कंप्लीट नहीं होता है तो वो अटेम्प्ट बन जाएगा उस ऑफेंस का। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप बात करो सेक्शन 307 आईपीसी, 307 आईपीसी क्या बोलता है? Attempt attempt to commit murder. अब देखो सेक्शन 302 क्या है, जिसमें पनिशमेंट दे रखा है मर्डर का, यानी किसी को किसी ने मान लीजिए ए पर ए है, उसने बी को मारने के लिए, बी को शूट करने के लिए गोली चलाई, तो अगर बी जो है वो उस गोली से मर जाता है, यानी कि उस, उस गोली के रिजल्ट में वो उसकी डेथ हो जाती है, तो वो मर्डर हो गया। बट अगर वो बाई चांस उसको इंजरी हो जाती है और वो उसकी डेथ नहीं होती है, तो एक ही इंटेंशन थी बी को मारने की, बट वो बी मरा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो गया कि अटेम्प्ट टू कमिट मर्डर हो जाएगा। ये मतलब एक सिंपल लैंग्वेज में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसी तरह से फ्रेंड्स सेक्शन 309 आईपीसी जो है वो अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड की बात करता है, यानी कि अगर कोई सुसाइड करने जा रहा है या कर रहा है तो अगर वो सुसाइड कर लेता है तो वो सुसाइड हो जाएगी, और अगर वो सुसाइड कर मतलब करने में कंप्लीट नहीं कर पाता है उस एक्ट को, अगर वो बच जाता है तो वो अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड हो जाता है। तो बेसिकली क्या है कि जैसे आप अगर इलस्ट्रेशन की बात करो तो इलस्ट्रेशन का एग्जाम्पल क्या हुआ, A makes an attempt to pick the pocket of Z by thrusting his hand into Z's pocket, Z has nothing in his pocket, here A is guilty of attempt to theft. क्या मतलब हुआ इसका? मान लीजिए कि Z है और ए को लगा कि इसकी पॉकेट से मैं पैसे चुरा लेता हूँ या कुछ चुरा लेता हूँ, उसने उसकी Z की पॉकेट में हाथ डाल दिया, बट उसे वहां कुछ मिला ही नहीं। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक तो इंटेंशन थी चोरी करने की, दूसरी क्या थी, उसने उसमें हाथ भी डाला, उसने उसकी पॉकेट में हाथ भी डाला ताकि उसे कुछ मिल जाए। अब नहीं मिला तो वो उसका बैड लक था। तो उसमें क्या होगा कि यहाँ पे एक तो जो इंग्रेडिएंट्स हुए अटेम्प्ट के वो दोनों फुलफिल हो गए। एक तो उसने अटेम्प्ट किया, यानी कि उसके लिए एक इंटेंशन थी कि चोरी करनी है, दूसरी उसने उसके प्रति उसके उस काम के तुरंत की तरफ उसने एक एक्ट भी किया, तो यहाँ पे अटेम्प्ट जो है वो कंप्लीट हो गया। यानी कि मान लीजिए अगर आप कहीं जा रहे हैं या फिर कोई पर्सन है जो किसी आर्ट, किसी शॉप से निकल रहा है, वहाँ पे कुछ बहुत सुंदर सा आर्टिकल लगा हुआ है उसकी, उसके शोकेस में, उस पर्सन का मन किया कि मैं इस आर्टिकल को तोड़ के ले जाता हूँ। उसने क्या किया, एक हैमर से उस जो शोकेस था उसको तोड़ने के लिए उस पर प्रयास किया और वो हैमर टूट भी गया, बट वो उसे ले नहीं पाया। लेने से पहले या तो वो पकड़ा गया या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन हो गई जहां से वो उस चीज़ को उसको मतलब चुरा के ले जा नहीं पाया। तो ऐसे में क्या होगा फ्रेंड, यहाँ पे अटेम्प्ट तो हुआ है बट वो एक्ट कंप्लीट नहीं हो पाया। तो जहाँ पे इंटेंशन हो और एक्ट भी हो उसकी तरफ, मगर वो एक्ट कंप्लीट ना हो पाए, तो वहाँ पे अटेम्प्ट बन जाता है। तो फ्रेंड इसके बाद आपका ये जो criminal attempt है वो कंप्लीट हो जाता है। अब बात करते हैं Sedition की। अब Sedition जो है बहुत ही एक ड्रैकोनियन लॉ है और जब से आपका आईपीसी बना था तब से आपका ये चलन में है। हालांकि time to time supreme court ने इसको क्रिटिसाइज भी किया है कि Sedition लॉ का मिसयूज भी बहुत होता है। यानी Sedition लॉ की जो अगर आप इंग्रेडिएंट समझने की कोशिश करोगे तो बहुत ही वैसे इस तरह के इंग्रेडिएंट्स हैं कि अगर किसी को ईजिली ट्रिक करना हो तो वो भी हो सकता है। हालांकि Sedition एक बहुत ही सीरियस ऑफेंस है। अगर आप Sedition की बात करो तो Sedition क्या कह रहा है, इसकी डेफिनेशन समझ लेते हैं और क्या इसके इंग्रेडिएंट्स है वो समझ लेते हैं।
Sedition means whoever by words spoken और रिटन, यानी कोई ऐसा, कोई भी अपने शब्दों से या तो रिटन फॉर्म में या फिर बोल के, और बाय साइंस और विजुअल रिप्रेजेंटेशन, कोई ऐसे इशारे से या फिर कोई विजुअल रिप्रेजेंटेशन से ब्रिंग्स और अटेम्प्ट टू ब्रिंग। देखो ये कितना मतलब वाइडर इसका स्कोप है कि ब्रिंग्स और अटेम्प्ट टू ब्रिंग, या तो एक्चुअल में ब्रिंग कर रहा है या फिर अटेम्प्ट कर रहा है, दोनों चीजें कवर हो रही है इसमें। ब्रिंग्स और attempt to bring into hatred और कंटेम्प्ट, हेट्रेड और कंटेम्प्ट को ब्रिंग करने की कोशिश करता है किसके खिलाफ? Disaffection towards government established by law, यानी कि वो ऐसा कोई काम कर रहा है, कोई ऐसे शब्द बोल रहा है या ऐसा कोई रिप्रेजेंटेशन कर रहा है जिससे वो किसी को एक्साइट कर रहा है, पहली बात। और दूसरी चीज़ ये भी है कि वो एक डिसलॉयल्टी या फिर डिसअफेक्शन जो है गवर्नमेंट स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है उसके अगेंस्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो उस, तो in India shall be punished with imprisonment for life to which fine may be added. यानी कि देखिए इसका जो, जो आपका पनिशमेंट है वो भी बहुत हीनियस है। इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ पनिशमेंट की बात हो रही है। क्या हुआ फ्रेंड्स कि whoever by words spoken or written or by visual representation, ठीक है, ब्रिंग्स और अटेम्प्ट टू ब्रिंग, क्या, क्या ब्रिंग करने की कोशिश कर रहा है? हेट्रेड और कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट का बेसिकली मतलब ये हुआ कि कोई चीज़ फॉलो नहीं करना, अगर किसी ने कोर्ट की तरफ से बोला गया है या फिर कोई स्टैब्लिश अथॉरिटी है उसकी तरफ से बोला गया है, उसको कंटेम्प्ट करना या फिर उसके खिलाफ हेट्रेड फैलाना। साथ ही साथ disaffection towards government established by law, जो गवर्नमेंट स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है उसके अगेंस्ट डिसअफेक्शन शो करना, तो वो ऐसा जो कहलाता है वो Sedition कहलाता है। एक एक्सप्लेनेशन की जरूरत ये है कि यहाँ पे जो डिसअफेक्शन वर्ड की बात हुई है इसका मतलब क्या हुआ कि डिसअफेक्शन का मतलब ये नहीं है कि मान लीजिए कोई क्रिटिसाइज कर रहा है तब भी वो डिसअफेक्शन बन जाएगा, ये बिल्कुल मतलब नहीं है। डिसअफेक्शन का मतलब ये है कि disloyalty and all feelings of enmity, यानी क्या है कि आप कंट्री के प्रति या फिर जो आपकी गवर्नमेंट स्टैब्लिश लॉ है, स्टैब्लिश बाय लॉ है, उसके अगेंस्ट कंप्लीट एनिमिटी और डिसलॉयल्टी जो है वो डिसअफेक्शन कहलाएगी। अब इसका दूसरा आपको एग्जांपल बताता हूँ कि मान लीजिए कोई गवर्नमेंट स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है और उसके खिलाफ कोई पर्सन है या ऑपोजिशन गवर्नमेंट ही क्यों ना है या फिर ऑपोजिशन से कोई बिलोंग करने वाला पर्सन ही क्यों ना है, वो अगर गवर्नमेंट के किसी एक्ट को, किसी लॉ को, किसी बिल को क्रिटिसाइज करता है मगर उससे वो किसी को एक्साइट नहीं कर रहा है, ना किसी तरह से, ना किसी तरह से कोई डिसअफेक्शन या डिसलॉयल्टी प्रूव करने की कोशिश कर रहा है, तो ये Sedition नहीं होगा। Sedition वो तभी होगा कि जिससे या तो कंटेम्प्ट हो रहा है या डिसअफेक्शन हो रहा है या हेट्रेड हो रही है और कंप्लीट जो उसके जो हेट्रेड कंप्लीट फैलाने की कोशिश कर रहा है और एनिमिटी की फीलिंग को शो कर रहा है, वहां पे आपका Sedition होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के साथ हम लोगों ने criminal attempt और Sedition को बड़े अच्छे डिटेल में डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please subscribe to my channel Legum Gyan. Thank you so much, have a nice day.
Don't waste my fucking time.
Thanks, friend.